सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब के बाद उन्हें जो बिल कौन है उसे क्लिक करें क्यूंकि जो भी मैं नोटिफिकेशन देट अप्लाई करती हूं आपको जल से जल पता चल जाएगा साल्ट स्वाद अलमसार 1 1-2 स्पून लेजिए और मिर्ची पाउडर 1 1-2 स्पून और टू एक्स एक बॉइल में लेगी जिए और गींजर गार्लिक पेस्ट जिसे अद्रक लैसन कहते हैं उसका पेस्ट लेगी जिए और एक बॉइल में अंडे फोड कर दाल दिए और आनियन स्मॉल पीसेस लेडी हूँ है और उसमें मिर्ची, हल्दी, अदर ग्लेसन और सुब को अच्छी तरह से मिक्स किया गया है अच्छी तरह से बॉइल में मिक्स कर लेना चाहिए चूंके अच्छी तरह से मिक्स हो जाए और किसी चीज की कमी ना हो अच्छी तरह से मिक्स कर ल तू स्पॉंस टू एंड आफ स्पॉंस ऐले के उसमें डाल दीजिए और धीमी आज पर गर्म होने रख दीजिए जब हलकी आज पर गर्म होने लगेगा तो जब हमने जो मिक्स करके रखा हुआ है एक उसमें डाल दीजिए और धीमी आज पर अच्छी तरफ से पकने दीजिए जैसे कि आप देखते हैं इसमें किस तरह और उसी आहिस्ता आहिस्ता पीसेश करकर उसी अच्छी तरफ से उपर नीचे पका दीजिए धीमी आज पर और वह सुल्ख भूरे रंग का नजर आ जाएगा जिसकी यह निशानी है कि वह अच्छी तरह पक चुका है और इसे भी धीमी आज पर रख कर एक प्लेट में उसे शादाप्त की तरह देख सकते हैं आप कितना अच्छा लग देख कर खाने को मन कर रहा है और ये इसे ओनियान एक ओमलेट कहते हैं जो बहुत ही डिलीशियस है डिश और हरी का फेवरेट एक होता है तेया है